Hello guys, welcome to my channel all the Gyan at one place. आज मैं टॉपिक लेकर आया हूं how to purchase Amazon gift card और you can say Amazon Pay balance and use it to buy stuff on Amazon. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, स्टार्ट करने से पहले बता दूं, Amazon Gift card अब नेम चेंज करके Amazon Pay balance कर दिया है। दो तरह से आप Amazon Pay balance purchase कर सकते हैं। एक है Amazon email gift card और दूसरा है ऐड Amazon Pay balance। तो दोनों तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो एंड तक देखें। सबसे पहले आपको मैं ऐड अमेजॉन बैलेंस का प्रोसेस दिखाता हूं। आप अमेजॉन इंडिया का वेबसाइट ओपन कर ले या अगर आप एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं तो अपने एंड्रॉयड डिवाइस में ऐप ओपन कर ले। वेबसाइट और ऐप से परचेज करने का तरीका बिल्कुल सेम है, इसलिए मैं आपको आज अमेजॉन ऐप से परचेज कैसे किया जाता है वो बताने वाला हूँ। ये देखिए मेरा अमेजॉन ऐप है, मैं इसे ओपन करता हूं। ध्यान दें, आप प्रोसेस स्टार्ट करने के पहले अपने ऐप में लॉगिन जरूर हो जाएं। तो मैं साइन इन पर क्लिक करके अपना डिटेल्स फिलअप करके लॉगिन होता हूं। स्क्रीन के लेफ्ट साइड ऊपर आप देखें थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसको आप क्लिक कर लें। आपको Amazon Pay balance का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, क्लिक कर लें। अब देखिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, add balance, view statement, add gift card, manage card. तो अब आप ऐड बैलेंस में क्लिक कर दें। कुछ ऑलरेडी अमाउंट के फिगर शो किए जा रहे हैं। अगर आप इन्हीं फिगर में बैलेंस ऐड करना चाहते हो तो कोई भी एक अमाउंट के बॉक्स को क्लिक कर दें। अगर अपना अमाउंट ऐड करना चाहते हैं तो नीचे इंटर एन अमाउंट पर क्लिक करके कोई भी एक अमाउंट डाल दें। तो मैं अपना कोई अमाउंट ऐड करना चाहता हूं, इसलिए मैं इंटर एन अमाउंट पर क्लिक करूंगा। मैं टेन रुपीज ऐड करता हूं। अब कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। सेलेक्ट ए पेमेंट मेथड का पेज ओपन हुआ है। अगर आपने कार्ड से पे करना है तो कोई भी ऐड किया हुआ कार्ड सेलेक्ट कर ले या फिर आप क्रेडिट डेबिट नेट बैंकिंग से भी परचेज कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी कार्ड लिंक कर रखा है, इसलिए कोई भी एक कार्ड को सिलेक्ट करता हूं। अब सीवीवी टाइप करें अपना, फिर कंटिन्यू पर क्लिक कर दें। मैंने सीवीवी टाइप कर दिया है, अब कंटिन्यू पर क्लिक करता हूं। अब फाइनली ऑर्डर समरी का पेज ओपन हो चुका है। एक बार आप अपना ऑर्डर डिटेल्स बारीकी से चेक करके place your order and pay पर क्लिक कर दें। पासवर्ड एंड ओटीपी फीड करके सबमिट बटन पर क्लिक कर दें।
देखिए एक एसएमएस भी आया है अमेजॉन से, मैं दिखा देता हूं आपको। Your order with order ID dot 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 has been successfully placed. अब आप अपना बैलेंस चेक करने के लिए फिर से Amazon Pay पर जाएं, व्यू स्टेटमेंट पर क्लिक करें। ये देखिए आपका added top up balance show हो रहा है टेन रुपीज। तो ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से आप डायरेक्ट अपने पे बैलेंस में अमाउंट ऐड कर सकते हैं और इस ऐड बैलेंस से आइटम परचेज कर सकते हैं। चलिए अब आपको Amazon email gift card कैसे परचेज होता है वो बता देता हूं। आप चाहें तो इस सर्च बॉक्स पर टाइप करें Email gift card. ये देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आ चुके हैं फॉर डिफरेंट ओकेजन्स। आप कोई भी एक gift card चूज कर लें या फिर आप चाहें तो स्क्रीन के ऊपर देखें तीन हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसे क्लिक कर लें। Amazon Pay का ऑप्शन दिया हुआ है, आप इसे क्लिक कर लें। देखिए gift card स्टोर लिखा दिखाया जा रहा है, क्लिक कर लें। अब आप ओकेजन के अनुसार कोई भी एक gift card चूज कर सकते हैं। तो मैं बर्थडे gift card से कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूं। कुछ अमाउंट स्पेसिफाइड किए गए हैं, अगर आप चाहें तो इस अमाउंट को डायरेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर कोई भी अपना अमाउंट टाइप करके प्रोसीड करें। तो मैं अदर पर टाइप करके अपना एक पार्टिकुलर अमाउंट फीड करता हूं। ये देखिए टू के नीचे एक बॉक्स है, इस पर आपको वो ईमेल देना है जिस पर आप gift card सेंड करना चाहते हो। तो मैं gift card खुद अपने ईमेल पर चाहता हूं, इसलिए मैं अपना ईमेल ऐड करता हूं। आप चाहे तो अपने friend, family, girlfriend, boyfriend, mother, father या फिर अपने फैमिली मेंबर में किन्हीं का ईमेल ऐड कर सकते हैं। ध्यान दें जिनका आप ईमेल ऐड करोगे उन्हीं के ईमेल आईडी पर यह gift card जाएगी। मैंने खुद का ईमेल आईडी टाइप कर दिया है। फ्रॉम में आप अपना नेम या फिर किन्हीं का नेम दे सकते हैं, it's totally depend on you. मैं अपना नेम दे देता हूं। Your message में आप कोई भी मैसेज टाइप कर सकते हैं based on occasion and wishes you want to share with the special one, या आप चाहो तो इसे ब्लैंक भी रख सकते हैं। तो मैंने your message में टाइप कर दिया है, this is the demonstration of how to buy an Amazon email gift card. अब आप क्वांटिटी पर देखें वन शो किया जा रहा है, इसे ऐसे ही रहने दें, सिर्फ वन ईमेल ही जाएगा। अगर आप मोर देन वन टाइप करोगे तो सेम अमाउंट का ईमेल कई बार चला जाएगा, इसलिए वन ही रहने दें। अब आप add to gift card cart पर क्लिक कर लें, चेकआउट पर क्लिक कर लें। फाइनली पेमेंट मेथड का पेज ओपन हो चुका है। जैसे आपने इसके पहले पेमेंट किया था सेम वैसे ही पेमेंट करें। तो मैं फटाफट पेमेंट करके वापस आपके पास आता हूं।
दोस्तों, पेमेंट कंप्लीट हो चुका है। अब प्रोसेस का बेहद इंपॉर्टेंट स्टेप है जिसे आप ध्यान से देखें। चूंकि आपने खुद अपने ईमेल पर gift card सेंड किया है तो अब आप अपना ईमेल ओपन करें। ये देखिए दो ईमेल अमेजॉन की तरफ से, एक आपका ऑर्डर का ईमेल है और एक आपका gift card का ईमेल है। तो मुझे gift card का ईमेल ओपन करना है जो कि है Ankit Kumar sent you an Amazon dot in gift card. ये वाला मुझे ईमेल ओपन करना है। ये देखिए आपका gift card कोड है जिसे मैंने रेड बॉक्स के अंदर इंडिकेट किया है। इसे आप नोट डाउन कर ले और फिर अपना अमेजॉन ऐप या वेबसाइट ओपन कर ले। तो मैंने अपना अमेजॉन ऐप ओपन कर लिया है। सिंपली अब थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन पर क्लिक कर लें, Amazon Pay को क्लिक करें, ये वाली ऐड gift card ऑप्शन को क्लिक करें। अब आपको अपना जो कोड आपने नोट डाउन किया था उसे यहाँ पर टाइप कर दें। मैं पहले आपको बता देना चाहूँगा, ये देखिए मेरा Amazon Pay balance जो अभी फिलहाल अवेलेबल है वो 1968 है। जब मैं कोड ऐड करूंगा यहाँ तो ये दस रुपए और बढ़ के 1978 हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं add a gift card box के अंदर मैंने अपना gift card कोड ऐड कर दिया है। अब आपको ऐड नाउ पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरा Amazon Pay balance 1968 से 1978 हो चुका है, दस रुपए ऐड हो चुके हैं। फिर भी अपने संतुष्टि के लिए आप एक काम करें, ऊपर देखें थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन है, इसको क्लिक करके Amazon Pay पर जाएं। इधर देखिए आपका टेन रुपीज ऐड हो चुका है। एडेड gift card को अगर आप क्लिक कीजिएगा तो और भी ज्यादा डिटेल्स में आप अपना ट्रांजैक्शन चेक कर सकते हैं। जैसा कि पहले भी मैंने आपको बताया है, आपका Amazon Pay balance की वैलिडिटी पूरे वन ईयर होती है जब से आपका बैलेंस क्रेडिट किया गया हो तब से। दोस्तों, ये था complete tutorial how to purchase and add Amazon Pay balance and email gift card to your Amazon account. मैं आशा करूंगा आपको बिल्कुल इजी लगा होगा ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो मैंने आपको बताया इस वीडियो के माध्यम से। हमारे वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद, नमस्कार। एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी आपसे, हमारे यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब करेंगे तो हमें बेहद खुशी होगी।